हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है newswithis में। और दोस्तों, आज की वीडियो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है जो स्टूडेंट्स फॉरेन कंट्रीज़ यानी कि विदेश में किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं। दोस्तों, ऐसा कि आपको पता ही होगा, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए परीक्षाएँ आयोजित करने की अनिवार्यता कर दी है, जिस वजह से सितंबर में फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स की परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और जान लेना चाहिए कि फाइनल ईयर की परीक्षाएं देने के बाद ही जो स्टूडेंट्स हैं वो अदर यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेते हैं। ऐसे में यदि परीक्षाएं सितंबर में आयोजित की जाती हैं तो स्टूडेंट्स का जो रिज़ल्ट होगा वो अक्टूबर या फिर नवंबर में आ पाएगा। और जो फॉरेन कंट्रीज़ में जो एडमिशन है वो सितंबर यानी कि सितंबर से पहले पहले स्टार्ट हो जाएंगे और सितंबर में नया सत्र स्टार्ट हो जाएगा। फिलहाल क्या है पूरी न्यूज़ जानते हैं यहाँ पर विस्तार से, और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। परीक्षा और रिजल्ट में देरी से विदेश में पढ़ाई का सपना टूट जाएगा। विदेशी विश्वविद्यालयों में एक सितंबर से नया सत्र शुरू होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, और अपने इंडिया में आपको पता ही होगा जो यूजीसी ने गाइडलाइंस जारी की है उसमें सितंबर में फाइनल ईयर की परीक्षाएँ होंगी। ऐसे में हज़ारों स्टूडेंट्स का जो एक साल है वो निश्चित रूप से बर्बाद होने वाला है। यहाँ पर भी यही चीज़ बताई गई, आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे, छात्रों को एक साल और करना होगा इंतज़ार। कोरोना महामारी के कारण स्कूल कॉलेज की परीक्षा व रिजल्ट में देरी के चलते विदेश में उच्च शिक्षा का सपना देख रहे छात्रों को एक साल का इंतज़ार और करना होगा। दरअसल America, Canada, Britain, Ireland, France, Sweden, Australia व अन्य देशों के विश्वविद्यालयों में एक सितंबर से नया सत्र शुरू हो रहा है। ऐसे में भारतीय छात्र दाखिले से चूक गए हैं। High Street International Education Private Limited के निदेशक सचिन सक्सेना के मुताबिक विदेशी विश्वविद्यालयों में भारतीय छात्र सितंबर सत्र में ही दाखिला लेते हैं। हर साल ऐसा होता है, लेकिन इस बार कोरोना महामारी के चलते हज़ारों स्टूडेंट्स जो हैं वो दाखिले से वंचित होने वाले हैं, क्योंकि इस दौरान बारहवीं और अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम की पढ़ाई करने वाले छात्रों का रिज़ल्ट जारी हो चुका होता है। इससे पहले वे दाखिले से लेकर वीज़ा की कार्रवाई पूरी कर लेते हैं। हर साल करीब दो से ढाई लाख भारतीय छात्र विदेश में पढ़ाई के लिए देश जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते होंगे दो से ढाई लाख स्टूडेंट्स पर इस कोरोना महामारी का जो असर है वो व्यापक रूप से पड़ने वाला है। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पर इसी तरह की जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो लगातार मिलती रहती है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कॉलेज यूनिवर्सिटी एग्जाम से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। लेकिन इस बार ये आंकड़ा महज तीस से चालीस हज़ार ही है। इस बार सी बी एस ई बारहवीं का रिज़ल्ट पंद्रह जुलाई और अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम का रिज़ल्ट अक्टूबर या नवंबर तक जारी होगा। ऐसे में छात्रों के पास अब जनवरी सत्र में दाखिले का विकल्प होगा। हालांकि जनवरी सत्र में कुछ ही विश्वविद्यालय दाखिला लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.